जब व्यक्ति कोई फिल्म देखकर एग्जिट गेट की तरफ बढ़ता है तो अपने साथी के साथ उस फिल्म की समीक्षा करने लगता है। कहीं प्रशंसा है तो कहीं आलोचना है। उसी एग्जिट गेट से बाहर निकलकर जब स्टेयर्स का रास्ता सामने होता है तो वहां पर भी लोगों के द्वारा की जा रही समीक्षा जो उस फिल्म की है वो भी अनचाहे तरीके से कानों के भीतर गूंजने लगती है। एग्जिट, प्रत्येक स्तर पर यह शब्द अति महत्वपूर्ण है। पंद्रह वर्षों तक एक ऑर्गेनाइजेशन में नौकरी चलती रही, प्रमोशन देखी, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखी, कहाँ थे और कहाँ तक पहुंचे। एक समय के बाद उस कंपनी की स्थितियों में थोड़ी सी दुविधाएं आई और दुविधाओं की वजह से ले ऑफ होने लगे और कहीं ना कहीं उस व्यक्ति का नाम भी शुमार उसमें हो गया जो एग्जीक्यूटिव के लेवल पर उस कंपनी को ज्वाइन करने वाला रहा था और आज वाइस प्रेसिडेंट के लेवल तक पहुंचकर उसको ले ऑफ का सामना करना पड़ा। ऐसी स्थितियों में व्यक्ति निराशाओं का शिकार हो जाता है, उस ऑर्गेनाइजेशन के प्रति एक कुंठा रखने लगता है। ये सोचता है कि इस तरह से मुझे यहाँ से एग्जिट करना पड़ा, ऐसे सर्कमस्टांसेस में निकलना पड़ा, इस कंपनी में दोबारा कभी नहीं लौटूंगा, यहाँ से मेरी सुखद अनुभूतियाँ नहीं है। उस एग्जिट गेट पे खड़े होकर ये कहना कि यहाँ से मेरी सुखद अनुभूतियाँ नहीं है, उस पूरे ही सफ़र का आकलन नहीं है। जिस कंपनी ने सिर आंखों पर बिठाया, इतनी ग्रोथ दी और जब निकलते वक्त अनुभव थोड़े से गलत हो गए, तो क्या वहां व्यक्ति ये कह सकता है? एक ही व्यापार में 20 वर्षों तक तरक्की की, घर परिवार के जो सारे ही मटेरियलिस्टिक लग्जरी के बेस होते हैं उनको दिया, खुद के लिए ज़मीन खरीदी, फिक्स्ड एसेट की अप्रोच को क्रिएट किया, वो सब कुछ किया और वो सब कुछ हासिल रहा जो इस सफ़र में व्यक्ति की चाहत होती है। किंतु वहीं से बिजनेस का थोड़ा सा मोड बदला, जिसे व्यक्ति विशेष दशाओं के साथ चलते हुए समझ नहीं पाया और वहीं से एक समय के बाद उसको उस व्यापार को छोड़कर किसी और व्यापार की ओर जाना पड़ा। तो वहाँ पर भी एक एग्जिट का बेस सामने था। उस व्यक्ति ने कहा नहीं है, इस व्यापार ने मुझे कुछ विशेष दिया नहीं, मुझे इस तरह से एब्रप्ट अप्रोच में यहाँ से निकलना पड़ रहा है। वहाँ पर भी एग्जिट है।
जीवन के प्रत्येक सिरे के साथ में, भले ही स्कूल हो, कॉलेज हो, रिश्ते हो, यहाँ ये शब्द कई बार सामने आता है। एक व्यक्ति विशेष के साथ में बहुत अच्छे संबंध रहे, मधुरता के साथ में खुद को आगे लेकर बढ़े, कई सुखद क्षण बांटे, परिस्थितियां ऐसी आई, मन के भीतर विचार ऐसे आए, कहीं न कहीं उद्विग्नता आई और उस वैचारिक विद्रोह के कारण उस रिश्ते को कहीं न कहीं पीछे छोड़ना पड़ा। इसका अर्थ ये नहीं है कि उस रिश्ते ने सुखद अनुभूतियां नहीं दी, इसका अर्थ ये कतई नहीं है कि हम उस रिश्ते के साथ में कहीं न कहीं नकारात्मकता के साथ में रहे। एग्जिट के बेस पे खड़े होके जो नेगेटिविटी सामने आई उसको पूरे ही जीवन के साथ में देख लेना कई बार एक बहुत बड़ी गलतफहमी है व्यक्ति विशेष के लिए। और इसी वजह से हम जब भी आंकलन करें, जब भी कहीं से ऐसे आधार के साथ में निकल रहे हों, ये समझा जाए कि इन पंद्रह वर्षों की यात्रा में, इन तीन घंटों की यात्रा में, इन पंद्रह दिनों की यात्रा में, इन छह महीनों की यात्रा के अंदर क्या एक क्षण के साथ में ही आकलन किया जा सकता है कि नहीं, सही नहीं रहा। इसी वजह से जब भी हम ऐसे किसी भी प्रतिक्रिया की ओर जा रहे हों, एक बार यह जरूर सोचें कि यहां से मिला क्या क्या है। सरकमस्टांसेस की वजह से कहीं ना कहीं एग्जिट की ऐसी पोजीशन निकल कर आई, किंतु वहां से निराशाओं के साथ में यदि व्यक्ति चलता है तो खुद को अगले स्तर की ऊर्जा के लिए तैयार करने वाला नहीं होता और कहीं ना कहीं कुंठाओं के भाव आने लगते हैं। इसी वजह से ऑर्गेनाइजेशन हो, व्यापार हो, कोई जगह हो, हम उस एग्जिट के साथ में उसका आकलन करने से यदि एक बार बचते हैं तो मन के भीतर जो क्यूमुलेटिव अप्रोच के अंदर ऐसे एसेंस आते हैं जो कई बार नेगेटिविटी को दर्शाते हैं, व्यक्ति उससे बचने वाला हो सकता है। वहीं आप ये देखिएगा कि जो बारह ही भावों के साथ में द्वितीय भाव की यात्रा जुड़ी हुई है उसे हम लिक्विडिटी हाउस कहते हैं, द्रव्येश कहा जाता है। एक बहुत बड़ा विभेद है, जब भी हम ज्योतिषीय चर्चाओं की ओर पहुंचते हैं तो एक शब्द जो कई बार हम भी इस्तेमाल करते हैं कि ये धन भाव है, धनेश की स्थितियां हैं, किंतु थोड़ा सा गूढ़ता की ओर द्वितीय भाव के साथ में चला जाए तो सिर्फ धन भाव की स्थितियां नहीं, द्रव्येश की स्थितियां होती है, जहां लिक्विडिटी के बेस को पूर्णतया देखा जाता है। और वहीं आप ये देखिए कि पारिवारिक जनों के साथ में सामंजस्य किस तरह का है, कुटुंब की आधार क्या है, वो भी द्वितीय भाव के साथ में जुड़ी हुई यात्रा है। उसी द्वितीय भाव के साथ में व्यक्ति स्वयं को एक अलग दर्जे के साथ में संवेदनाओं के प्रारूप में भी लेकर चलता है। वाणी अनुभव के साथ में पनपती है, अनुभव के साथ शब्दकोश कितना है उसके साथ में वाणी के आधार चलते हैं। तो सेकंड हाउस के साथ में कम्युनिकेशन की अप्रोच है, वहीं पर लिक्विडिटी का बेस है। और आप ये देखिएगा कि पारिवारिक स्तर भी है।
जो इकट्ठा किया भीतर और अब जो रोटेट हो रहा है वो धन भी हो सकता है, वाणी भी हो सकती है। पारिवारिक आधार पर सुखद क्षण देखे, कई बार गफलतें देखी, कई बार सर्कमस्टांसेस के ड्रिवन अप्रोच देखी, कई बार ऐसी बातें सुनी जो हमारे लिए एक तरह से कभी कही गई ही नहीं थी, किंतु आज पहली बार वो सामने निकल कर आ रही है और हमारा उससे कोई भी नाता नहीं, पारिवारिक स्तर पर वो भी देखा। किंतु ये सब कुछ चलायमान स्थितियां हैं, क्योंकि द्वितीय भाव भाव पणफर है। आप ये देखिएगा, ये न त्रिकोण है, न केंद्र है, न उपचय है, न त्रिक भाव का आधार इस भाव के साथ में जुड़ा हुआ है। बारह ही भावों में इस भाव की यात्रा बिल्कुल अलग है, जहां से निरंतर चलायमान स्थितियां देखी जाती है। आप धन को संरक्षित करने का प्रयास कर दीजिए, वहां से उसमें बढ़ोतरी नहीं है, किंतु जैसे ही रोटेशन निकल कर आता है वहां से बढ़ोतरी का एक बेस सामने होता है। ये एक महत्वपूर्ण स्थिति है जिसके साथ में व्यक्ति की विचारशीलता बहुत आवश्यक रहती है। तो जब भी हम सेकंड हाउस की अप्रोच को देखें, कौन सी ग्रहीय व्यवस्था वहां विद्यमान है, कौन से ग्रहों की दृष्टि है, ये देखने की जरूरत है। बुध की स्थितियां हो, बृहस्पति की स्थितियां हो, शुक्र की स्थितियां हो, चंद्रमा की स्थितियां हो, तो व्यक्ति के लिए जो धनागमन की स्थितियां हैं वो एक रोटेशन के साथ में चलती है। शनिदेव का आधार हो, सूर्य का आधार हो यहां पर, तो यहां एक स्थिरगामी प्रवृत्ति मिलती है व्यक्ति के निर्णय में, वाणी में, और वहीं जो धन की सामर्थ्यवान स्थितियां होती है उन सभी के अंदर जो रोटेशन का बेस होता है वो थोड़े से धीमेपन के साथ में निकल कर आने वाला होता है। केतु जब भी अकेले द्वितीय भाव के साथ में होंगे तो धनागमन की तीव्रता एक अलग तरीके से निकल कर आती है, और जब भी राहु होंगे तो व्यक्ति संबंधों के अंदर उस संवेदना के साथ में नहीं चलता। इसी वजह से उसकी जो रुपए पैसे की स्थितियां हैं वो बहुत अधिक फंसती नहीं है, किंतु संबंध दुराव की ओर जाने वाले हो जाते हैं। ये द्वितीय भाव की यात्रा का एक तरह से चर्चा जनित वर्णन। इन सारी ही चर्चाओं के बाद हम आपके सम्मुख यहाँ 29 जनवरी 2022 का dainik rashifal रख रहे हैं। चंद्रमा धनु राशि स्थान में, सूर्यदेव मकर राशि स्थान में गमन कर रहे हैं। माघ मास कृष्ण पक्ष चल रहा है, तो वहीं शनिवार की स्थितियां रहेगी। शनि प्रदोष भी आज ही है, और आप ये भी देखिएगा कि मूल नक्षत्रीय परिधि आधार सूर्योदय कालिक प्रवृत्तियों में रहने वाला। हम शुरुआत करते हैं इस सप्ताह के अंतिम सिरे की मेष राशि के साथ में। नौकरी पेशा जीवन में भाग्य का सहयोग, तो वहीं यात्राओं से संबंधित कामकाज सामने आ सकते हैं। वाहन चलाते समय आज आप सुबह सुबह के अंतराल में सावधानी बरतिएगा। स्पीड लिमिट को अपने मेंटल बेस के साथ में फ्रेम आप ज़रूर करने वाले हों।
आध्यात्मिक चिंतन में वृद्धि है। एकांत आज आपको लुभाने वाला होगा और मन के भीतर की संतुष्टि भी वहीं से निकल कर आती चली जा रही है। ये निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे कि यहाँ जो पराक्रम में आप स्वयं के लिए वृद्धि देख रहे हैं, उसका गलत तरीके से आप इस्तेमाल करने से बचिएगा। कई बार व्यक्ति के पास में औहदा होता है और वो कई लोगों को जवाब देने के लिए तत्पर होता है, उसने ऐसा किया था, उस समय ऐसे घटनाक्रम की घटित स्थितियां सामने थी, उन सभी से बचकर आज के इस यात्राक्रम को देखने की आवश्यकताएं रहेंगी। ये निवेदन है आपसे कि जो आत्मविश्वास से लबरेज होकर आप चल रहे हैं, उसी के बूते अपने निर्णय की स्वीकारोक्ति भी अपने साथ में आप बनाकर रखते चले जाइएगा। लोग भले ही संशय के साथ में हों, किंतु आप आत्मविश्वास की पूंजी के साथ हैं। इसी वजह से शनिवार के इस दिवस विशेष में बड़े निर्णयों की ओर बेहद आसानी से जाया जा सकता है। वहीं वृषभ राशि, प्रथमतया जो रिसर्च संबंधी कामकाज है, जहां व्यक्ति के भीतर का आकलन लगातार चलता होता है, वहां आज आपके लिए बेहतरी। विदेश संबंधी कार्यों के अंदर भी संभावनाओं के दर्जे अति महत्वपूर्ण सिरे के साथ में जुड़ते चले जा रहे हैं। लेखन संबंधी कामकाज में भी आज आपकी क्षमताएं अलग प्रादुर्भाव के साथ में रहेंगी। ये निवेदन करेंगे आपसे कि आप वाणी संबंधित कामकाज में धैर्य रखने के साथ में ही निर्णायक मौकों पर कम शब्दों में अपनी बात को रखने वाले जरूर हों। वायुजनित विकारों से आज आप सावधान रहें, तो वहीं माइग्रेन से संबंधित समस्याएं भी दोपहर के बाद में आपको यहाँ सताने वाली हो सकती है, उससे भी आप ज़रूर संभलिएगा। और वहीं जो भूमि संबंधित कामकाज है, निर्णय में तीव्रता दिखाने से आपको यहाँ पर बचना चाहिए। ये एक स्पष्टता रचनात्मक क्षेत्र विशेष के साथ में वृद्धि के प्रतिमान आपके सम्मुख जुड़ते चले जा रहे हैं। यहाँ जो कई बार फैसिनेशन से ड्रिवन अप्रोच आती है, उससे पूर्णतया संभलना आपके लिए आवश्यक रहेगा। ये एक निवेदन आपसे हम करेंगे। वहीं मिथुन राशि, व्यापारिक जीवन में आत्मविश्वास के साथ ही साथ में जो सहृदयता होती है, जो लोगों से जुड़ने में मदद करती है, वो आज आपके साथ मौजूद। किसी भी कारणवशात जो मन के भीतर भय पनपा हुआ था, उससे मुक्त होकर आप अपनी यात्रा को आगे बढ़ा रहे हैं। ये एक सुखद प्रवृत्ति। वहीं आप ये भी देखिएगा कि फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच आपके साथ बहुत बेहतर तरीके से बनी हुई। यहाँ वस्त्र उद्योग संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में आपका हस्तक्षेप रहा है, तो बेहतरी आपके सम्मुख लगातार निकल कर आ रही है। यह निवेदन है कि एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज के साथ निर्णय में बहुत अधिक तेजी दिखाने से आप बचिएगा। बिजनेस पार्टनरशिप में छोटी-छोटी बातें जो कई बार दुराव देती है, उससे भी संभलने की आपको यहाँ पुरजोर ज़रूरत रहेगी। मानसिक सुख में जो वृद्धि के सिरे निकल कर आने चाहिए, वो भी आपके साथ में बेहद शानदार तरीके से कामकाज के एसेंस के रूप में मौजूद रहने वाले होंगे। अपनी क्षमताओं के साथ में आप जुड़ते चले जाइएगा। पत्नी पक्ष के साथ में रिश्तों में जो सुधार की गुंजाइशें होती है वो लगातार आपके लिए बनी हुई है। खर्चों के ऊपर नियंत्रण रखने का प्रयास करना बेमानी है, क्योंकि वो एक निरंतर गति के साथ में चल रहे हैं। कहीं न कहीं उसके साथ में आप अपनी खुशी को जोड़ने का प्रयास जरूर करने वाले रहें। इस यात्रा को आगे बढ़ाते हैं कर्क राशि की ओर। तो आप ये देखिएगा कि मन के भीतर अज्ञात भय की स्थितियां परेशान करने वाली हो सकती हैं। इसी वजह से आज आप शिव उपासना की ओर निरंतर जाने वाले हों। एकांत में समय बिताकर मन के भीतर की उलझनों को सुलझाने का प्रयास कीजिएगा। ऐसे व्यक्ति के साथ चर्चा करने से बचें जो खुद ही उलझा हुआ है और प्रत्येक समय नकारात्मक सिरों के साथ में ही आपको सलाह मिलने वाली होती है। इस बात पर आप गौर करें कि जो शत्रु लंबे समय से आपकी सोच पर हावी थे, अब वो धीरे धीरे साइडलाइन होते चले जाएंगे। उनकी पहचान करना और पहचान करके आगे बढ़ना, ये आपकी निरंतरता का एक पुख्ता माध्यम मात्र है। आप ये भी यहाँ पर देखें कि जो ऋण से संबंधित कोई भी निर्णय आपको लेना होता है उसमें भी पूर्णतया आप सावधानी बरतने वाले ज़रूर हों। ये ही वो समय अंतराल जहां संतान पक्ष के साथ छोटी-छोटी बातों में जो कई बार विभेद निकल कर आते हैं वो परेशान करने वाले आपको हो सकते हैं। यहाँ आप इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि इसी समय में आपको कहीं ना कहीं जो रिलेशंस के साथ में डिस्ट्रैक्शन की अप्रोच आती है उससे पूर्णतया बचने की ज़रूरत रहने वाली होगी। आध्यात्मिक चिंतन में कमी है, कहीं ना कहीं भौतिकता यहाँ आपके लिए हावी है। और आप इस बात पर भी गौर करें कि कोई भी निर्णय आप व्यापारिक जीवन में एकल बूते लेने वाले हैं, जहां सिर्फ आपकी जिम्मेदारी है। एक बार जीवन के हितैषी लोगों से सलाह लेने की जरूरत पूर्णतया रहेगी। वहीं सिंह राशि, प्रथमतया आप ये देखिएगा कि जो लाभ की प्रवृत्तियां होती है वो धीरे धीरे यहां से आपके लिए बढ़ती चली जा रही है। जिन खुशनुमा पलों का आपको लंबे समय से इंतजार था वो भी यहाँ आपके साथ में जुड़े हुए, और वहीं आप इस बात पर भी गौर करते चले जाइएगा कि इसी समय विशेष के अंदर जो आपको कोई भी रुपए पैसे की अटकाव की स्थितियों का सामना करना पड़ रहा था, किसी व्यक्ति विशेष की मदद की थी और आज वो ही स्वयं के लिए चिंता का सबब बन गई, वहां से भी आपको एक रिलीफ मिलने वाली हो सकती है। ये निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि खान पान पर आप नियंत्रण रखें और वहीं अति विश्वास जो भी अपने साथ कामकाज में जुड़े हुए लोग हैं उन पर करने से आप बचिएगा। कई बार जो रीचेक करने वाला प्रोसेस होता है, जरूरी नहीं है कि वहां से धोखे के अंदेशे हों, ये हो सकता है कि लापरवाही का आधार बना हुआ हो, उसको चेक करने के लिए एक बार एक निगाह रखने की आवश्यकताएं पूर्णतया यहाँ आपके लिए बनी हुई। वहीं जो सुबह सुबह का समय अंतराल है उसमें अपनी प्रायोरिटी को आप डिसाइड करके चलिएगा, कौन सा काम किस समय किस आधार पर करना है, ये निर्णय अपने साथ में मौजूद रहता है तो आप ऊर्जावान होते चले जाएंगे। और वहीं इस प्रमुख बात पर भी आप जरूर गौर करें कि जो आपका पराक्रम है वो एक तेजवान आधार के साथ में आपका सहयोग देता चला जा रहा है। कन्या राशि, प्रथमतया अज्ञात भय संबंधी स्थितियों से हमेशा आप संभलने का प्रयास करें। साथ ही साथ में मानसिक सुख में निरंतर तौर पर वृद्धि होती चली जा रही है। आजीविका का जो भी नया माध्यम विकसित करना होता है उसमें भी आप आज यहाँ निर्णय लेने से बचिएगा। प्रक्रियाओं को आगे बढ़ाया जा सकता है, चर्चाओं को सिरबद्ध किया जा सकता है, किंतु इससे आगे बढ़ना हितगामी नहीं, उससे आप जरूर संभलें। और वहीं आप ये देखें कि जो आपके लिए यहाँ हृदय रोग से संबंधित स्थितियां लंबे समय से परेशान कर रही थी, वहां पर जो प्रॉपर बेस के ट्रीटमेंट के साथ में चलना होता है उस और भी आप गतिमान ज़रूर रहिएगा। जो आपके लिए पारिवारिक जनों के साथ में छोटी-छोटी बातों को लेकर बारंबार कुंठाएं निकल कर आई है, दुविधाएं निकल कर आई है, उससे भी कहीं ना कहीं संभलना और एक तरह से पुनः चर्चाओं को आगे बढ़ाना जिसमें सुखद आधार रहे, ये अतीव आवश्यक रहेगा। कन्या राशि के जातकों के लिए कमीशन संबंधी कामकाज में यह दिवस बेहतर कहा जाएगा। कोई भी निर्णायक मीटिंग की ओर आप जा रहे हैं, वहां पर भी जो पॉजिटिविटी है वो लगातार आपके साथ में बनी हुई है, वहां पर भी दुविधा के सिरे उपलब्ध नहीं है। ये एक स्थिति आप देखिएगा। और वहीं आप इस बात पर भी गौर करें कि जो माता के स्वास्थ्य को लेकर छोटी-छोटी दुविधाएं आ रही थी, उसमें भी कहीं ना कहीं एक रिलीफ आपको मिल सकती है। वहीं तुला राशि, प्रथमतया पराक्रम में निरंतर तौर पर वृद्धि बनी हुई। ये वो समय अंतराल जहां यात्राओं से संबंधित समृद्धि आपके साथ में जुड़ी हुई। आप व्यापारिक जीवन या फिर नौकरी पेशा जीवन में किसी और व्यक्ति विशेष के साथ में जुड़ना चाहते हैं, नौकरी पेशा जीवन के अंदर कोई पुराने अधिकारी रहे, वो किसी और ऑर्गेनाइजेशन में चले गए, वहां से अवसर आपके सामने आ रहे हैं, उन्होंने कहा कि साथ में जुड़ जाइए, ये एक तरह से जुड़ाव की प्रवृत्ति। व्यापारिक जीवन में कोई व्यक्ति विशेष जो बहुत पहले से आपके संबंधों के अंदर था, आज पुनः आपका द्वार खटखटाता है कि आपकी आवश्यकता इस काम के साथ में जुड़ना है, तो वहां पर भी आप अपनी स्वीकारोक्ति को निरंतर तौर पर लेकर चलने का प्रयास जरूर करने वाले हों। ये ही वो समय अंतराल जहां से आपके लिए भाइयों और मित्रों का सहयोग निरंतर रहता चला जाएगा। खर्चों के ऊपर नियंत्रण रखने का प्रयास करना आज बेमानी है, क्योंकि वो निरंतर तौर पर बने हुए हैं। आप ये भी देखें कि शिक्षा संबंधी किसी भी क्षेत्र विशेष के साथ में आपका हस्तक्षेप रहा है, यहाँ नएपन की आवश्यकताएं रहेंगी। तकनीक को अपनाकर आगे बढ़ना आज का मुख्य क्रम है जो आपके सामने मौजूद। और वहीं आप ये भी देखें कि यहाँ जो मस्क्यूलर पेन से संबंधित समस्याएं होती है वो आपको डिस्टर्ब करने वाली हो सकती हैं, उससे भी आप जरूर आज संभलें। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए धनागमन में वृद्धि और साथ ही साथ में पारिवारिक जनों के साथ में जो जुड़ाव की प्रवृत्तियां रहनी चाहिए वो भी निरंतर निकल कर आती चली जा रही है। ये वो समय जहां भाग्य का सहयोग आपके लिए पूर्णकालिक तौर के ऊपर मौजूद है। प्रबंधकीय कामकाज और तकनीकी क्षेत्र विशेष संबंधी स्थितियों के साथ में भी जो आप खुद को आगे बढ़ाना चाहते हैं उस लिहाजा भी आपके लिए एक सपोर्टिव बेस बना हुआ है। जो निर्णय लंबे समय से आपने रोक रखे थे वहां आगे बढ़ा जा सकता है। इंस्टेंट अप्रोच में कोई भी इंटरव्यू कॉल निकल कर आता है, कुछ घंटों में ही इंटरव्यू की ओर आपको जाना है, तो वहां पर भी प्रिपरेशन का बेस आप जरूर लेकर चलिएगा। एंग्जाइटी को हटाएं, कुछ समय के लिए कामकाज जो यहां एग्जिस्टिंग बेस पर चल रहे हैं उनको पॉज दें और उसके बाद में बढ़ना नितांत आवश्यक। यही वो समय जहां कहीं ना कहीं आप भक्ति भाव के साथ में निरंतर स्वयं को जोड़ने वाले होंगे और जब वो स्थितियां अपने आचरण में झलकने वाली होती है तो प्रत्येक व्यक्ति एक अलग स्थिति के साथ में जुड़ता हुआ प्रतीत होता है। यहाँ आप इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि जो आपके लिए किसी न किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा बारंबार कॉन्स्पिरेसी जॉब में क्रिएट की जा रही थी, अब एक बार उस व्यक्ति से चर्चा करने की आवश्यकता रहेगी कि क्यों ऐसा बारंबार किया जा रहा है, क्या इसके पीछे वजह है। परोक्ष तौर पर ऐसी हो रही चर्चाएं उस व्यक्ति को जवाब देती है जिसकी आवश्यकता पूर्णतया यहाँ आपके लिए बनी हुई है। अपने रुचिकर कार्यों के साथ में जुड़ने का प्रयास जरूर करते चले जाइएगा। वहीं से मन के भीतर एक संतुष्टि के भाव और खुशियों के आधार पनपने वाले रहेंगे। जब हम लगातार एक ही कामकाज के साथ में होते हैं, उसके बाद में जब स्वयं को गैप देते हैं तो एक अलग ऊर्जा के साथ में भी चलते चले जाते हैं। वहीं बृहस्पति प्रधान धनु राशि के जातकों के लिए आत्मविश्वास में वृद्धि और साथ ही साथ में जो बड़े निर्णय लंबे समय से अटके हुए थे वहां पर गतिमान होकर चलना ये आपके लिए एक मुख्य स्वरूप रहने वाला होगा। ये निवेदन करेंगे आपसे कि आज आप खान-पान पर नियंत्रण रखकर चलिएगा। मेटल संबंधी कामकाज में बड़े निर्णय की ओर बढ़ना आपके लिए हितगामी रहेगा, इसमें किसी भी तरीके की नकारात्मकता नहीं। आप ये भी देखिएगा कि जो दोपहर के बाद में आपका आत्मविश्वास पनपेगा, ये मन के भीतर की जो नकारात्मकता है उसको दूर हटाकर आपको पुनः संगठित करने वाला एक आधार देता चला जाएगा। ये ही वो समय विशेष जहां से आप स्वयं को किसी भी नए कामकाज के साथ जोड़ने की जो प्लानिंग कर रहे थे उसमें महत्वपूर्ण प्रवृत्तियों को अपनाया जा सकता है। शुरुआत अलग बात है, प्लानिंग का बेस एक अलग बात है, उसके साथ में जुड़ने का प्रयास करें। लेखन संबंधी कामकाज में आत्मविश्वास बना हुआ, वहीं पारिवारिक जनों के साथ में जो भी समय बीते आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि जो यहाँ समझाइश के सिरे होते हैं उनको दूर रख के अगले व्यक्ति के साथ में चर्चाओं के जो सिरे होते हैं उनके साथ में चलना आवश्यक। कई बार व्यक्ति जब समझाता है तो कंक्लूड करता है, ऐसे कंक्लूजन से आप बचें। चर्चाएं करता है तो अगले को भी और स्वयं को भी एक तरह से एक्सप्लोर करने का बेस देता है। अगला भी अपनी बात रख पाए, हम भी अपनी बात रख पाए, कोई ब्लॉकेज के अप्रोच नहीं है। इस स्थिति के साथ में आप चलिएगा। इलेक्ट्रॉनिक आइटम संबंधी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप है। यह दिवस आपके लिए यहां पर प्रॉफिटेबल अप्रोच को लगातार बनाने वाला रह सकता है। वहीं मकर राशि के जातकों के लिए यहां जो व्यय संबंधी स्थितियां होती है उससे आप संभलने का प्रयास जरूर कीजिएगा। ये ही वो समय अंतराल जहां पर आपके लिए जो सोच में कई बार रुग्णता पनपने वाली होती है उससे दूर रहने की ज़रूरत रहेगी। यहाँ जो स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों में पित्त प्रधान प्रकृति के रोग कई बार सताने वाले होते हैं, उससे भी पूरी पूरी संभलने की ज़रूरत है। मकर राशि के जातकों से हम निवेदन करेंगे कि लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्टेशन संबंधी कामकाज में किसी भी नएपन के साथ में आप चलना चाहते हैं तो वहां पर भी गतिमान रहने का प्रयास कीजिएगा। किसी भी दुविधा के सिरे को अंकित करने की आवश्यकता दूर दूर तक भी नहीं है। यहाँ एक निवेदन प्रमुख तौर पर यह भी है कि जो भी कार्य IT field के साथ में और उसमें भी आउटसोर्सिंग के एक बेस के साथ में जुड़े होते हैं, उसमें कोई भी नयापन आप लेकर आना चाहते हैं वो स्वागत योग्य है। किसी बड़े निर्णय की ओर जाना है, आप यहाँ पर थोड़े से ठहराव के साथ में चलने का प्रयास जरूर करते चले जाइएगा। वहीं कुंभ राशि, प्रथमतया आप ये देखें कि जो भागदौड़ है वो आज स्थापित है। व्यापारिक जीवन के अंदर मन के भीतर जो भी भावनाएं यहाँ रचनात्मक सिरे के साथ में आ रही है वहां पर भी जुड़ने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। यहाँ ट्रैवल से संबंधित किसी भी कामकाज को आप आगे बढ़ाना चाहते हैं उस लिहाजा ये समय विशेष बेहतर कहा जाएगा। और साथ ही साथ में यही वो समय की प्रवृत्ति है जो कहीं ना कहीं भूमि संबंधित कार्यों में आपको आगे बढ़ा रही है। आपके लिए रोटेशन संबंधी प्रोसेस के अंदर किसी भी व्यक्ति विशेष की वजह से अटकाव बना हुआ था, वहां पर भी आप गतिमान होने वाले हो सकते हैं। शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि के जातकों के लिए यहाँ जो पेट से संबंधित समस्याएं कहीं ना कहीं डिस्टर्ब कर रही थी, वहां पर भी रिलीफ का एक हल्का फुल्का बेस बन सकता है। स्टॉक मार्केट के साथ में आप जुड़े रहे हैं, जो पूरे ही सप्ताह के साथ में आपने कुछ दुविधाएं देखी, अवकाश के इस दिवस विशेष में ये सोचने की आवश्यकता रहेंगी कि स्वयं को री स्ट्रेटेजाइज कैसे किया जाए और अगले सप्ताह के अंदर स्वयं के लिए लाभान्वित करने वाली स्थितियों को कैसे सामने रखा जाए, ये प्रयास भी आप जरूर कीजिएगा। बिजनेस पार्टनरशिप के अंदर आ रही छोटी-छोटी दुविधाओं से पूर्णतया बचकर चलना आपके लिए आवश्यक है। ये एक निवेदन हम आपसे करेंगे। वहीं आप ये भी देखें कि किसी रिलेशन के साथ में आप चल रहे हैं और कुछ खुशनुमा पलों का आपको लंबे समय से इंतजार था जो सामने नहीं आ पाए, आज वहां पर भी आपके लिए एक अलग अप्रोच रहने वाली हो सकती है जिसको हम पॉजिटिव कहने वाले रहेंगे। साथ में ही जो मेडिकल लाइन के साथ में जुड़े हुए महानुभाव हैं, मान और सम्मान की स्थितियां आज आपके लिए बढ़ती चली जा रही हैं। वहीं मीन राशि के जातकों के लिए यदि हम चर्चा करते हैं तो प्रथमतया भागदौड़ और भागदौड़ के साथ ही साथ में सुकून, संतुष्टि, सफलता के आधार, ये नियामक प्रवृत्तियां यहाँ सामने मौजूद। नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक जीवन, अपनत्व के भाव को अपनाकर चलिएगा। कई बार हम उस प्रोफेशनल एटीट्यूड के साथ में चलते हैं जहां अगले व्यक्ति की संवेदनाओं को समझना भूल जाते हैं, अगले व्यक्ति की स्थितियों के साथ में स्वयं को जोड़ना भूल जाते हैं। उसे आप संभलने का प्रयास करें। यहां पर आपके लिए जो भी कामकाज किसी व्यक्ति विशेष के साथ में जुड़ा हुआ हो और उसके साथ में संबंधों में दुराव था, थोड़ा सा झुककर उस व्यक्ति तक चर्चाओं के लिए पहुंचना, पुनः अपनेपन के सिरों को अपनाना, ये आवश्यक रहेगा। और इसी के साथ में आप ये भी देखिएगा कि व्यापारिक जीवन के अंदर जो आप टेक्सटाइल संबंधी कामकाज के साथ में हस्तक्षेप रखने वाले व्यक्ति विशेष, वहां से भी बेहतरी निरंतर निकल कर आती चली जा रही है। दुविधाओं के सिरे बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। किसी भी कीमती वस्तु को अपने साथ आज आप कैरी कर रहे हैं या फिर किसी इंपॉर्टेंट मीटिंग की ओर जा रहे हैं, एक बार जो खुद का बैग होता है उसको आप बहुत अच्छे से चेक कर लीजिएगा, कोई भी लापरवाही वहाँ पर सामने निकल कर आने वाली नहीं हो। प्रिपरेशन के बेस को प्रोएक्टिव रहकर अपनाने की पूरी पूरी आवश्यकताएं यहाँ आपके लिए रहने वाली रहेंगी। और वहीं माता के स्वास्थ्य का विशेष तौर पर आप ख्याल रखने का प्रयास ज़रूर करें। पिता के साथ कामकाज के अंदर हैं तो जो एक कोऑर्डिनेशन का बेस एस्टेब्लिश होना चाहिए वो भी लगातार यहाँ पनपता चला जा रहा है। यहाँ ये निवेदन आपसे हम करेंगे कि जो भी रिसर्च संबंधी कामकाज हैं वहाँ पर भी आप स्वयं को अलग सिरे के साथ में गतिमान करते चले जाइएगा। आत्मविश्वास में सुबह के अंतराल से ही आपके लिए लगातार वृद्धि रहने वाली रहेगी, इसमें कोई भी इनकार करने वाली प्रवृत्तियां नहीं। और वहीं आप इस बात पर भी ज़रूर गौर करें कि ये ही वो समय है जहां से खर्चे भी निवेश की शक्ल में आपके लिए बढ़ते चले जा रहे हैं। तो ये था 29 जनवरी 2022 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर मौजूद रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।